दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल Malhotra bhai में। अगर आपको crime story सुनना पसंद है तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। Kolkata rape murder case, crime scene से छेड़छाड़, रेप की पुष्टि और आरोपी का खुलासा। जानें 10 दिन की जांच में सीबीआई को क्या-क्या मिला, सुप्रीम कोर्ट को सौंपी गई सीबीआई की इस स्टेटस रिपोर्ट के अंदर क्या-क्या है ये तो पता नहीं, लेकिन आज तक को सीबीआई के सूत्रों से जो जानकारी हाथ लगी है वो बेहद चौंकाने वाली है। तो स्टेट्स रिपोर्ट से हटकर आपको बताते हैं कि आखिर पिछले 10 दिनों की जांच के बाद सीबीआई इस केस को लेकर किस नतीजे पर पहुंची है। Kolkata के RG Kar मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में जूनियर डॉक्टर का रेप और हत्या किए जाने के मामले में गुरुवार को सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई की। इस दौरान सीबीआई ने अपनी स्टेट्स रिपोर्ट अदालत को सौंप दी। कोर्ट के अंदर दोनों तरफ से दर्जनों वकील मौजूद थे, लेकिन उन तक को सीबीआई की उस स्टेट्स रिपोर्ट को देखने पढ़ने का मौका नहीं मिला। वजह यह थी कि जांच अभी जारी है और इस स्टेट्स रिपोर्ट के खुलासे से शायद जांच पर असर पड़ सकता है। सामने नहीं आ पाए इन सवालों के जवाब, लेकिन जाहिर है सुप्रीम कोर्ट की इस पूरी कार्यवाही की लाइव स्ट्रीमिंग को सोशल मीडिया और मीडिया के जरिए पूरा देश देख रहा था, इस उम्मीद से कि पिछले 10 दिनों में सीबीआई ने इस केस में क्या जांच की, इस केस की सच्चाई क्या है और Kolkata पुलिस की जांच सीबीआई की जांच से कितनी मिलती-जुलती या हटकर है। लेकिन चूंकि स्टेट्स रिपोर्ट बेहद गोपनीय थी, इसलिए इन सवालों के जवाब सामने नहीं आ पाए। सीबीआई के हाथ लगी अहम जानकारी सुप्रीम कोर्ट को सौंपी गई सीबीआई की इस स्टेटस रिपोर्ट के अंदर क्या-क्या है ये तो पता नहीं, लेकिन आज तक को सीबीआई के सूत्रों से जो जानकारी हाथ लगी है वो बेहद चौंकाने वाली है। तो स्टेट्स रिपोर्ट से हटकर आपको बताते हैं कि आखिर पिछले 10 दिनों की जांच के बाद सीबीआई इस केस को लेकर किस नतीजे पर पहुंची है। रेप नहीं gangrep का मामला तो सीबीआई सूत्रों से आज तक को मिली जानकारी के मुताबिक RG Kar अस्पताल की जूनियर डॉक्टर के साथ gangrep नहीं हुआ था, बल्कि ये एक रेप था और ये रेप और रेप के बाद जूनियर डॉक्टर का कत्ल करने वाला एक अकेला संजय रॉय था। वही संजय रॉय जिसे 9 अगस्त को ही Kolkata पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया था और वही संजय रॉय जो फिलहाल सीबीआई की कस्टडी में है। crime सीन पर पुलिस और सीबीआई की लाइन एक सूत्रों के मुताबिक पहले Kolkata पुलिस और फिर सीबीआई, दोनों की लाइन ऑफ इन्वेस्टिगेशन मौका ए वारदात यानी उस सेमिनार हॉल को लेकर एक ही जैसी थी। दरअसल सेमिनार हॉल की तरफ जाने वाले सीसीटीवी फुटेज में सिर्फ एक ही संदिग्ध नजर आया था और वो संजय रॉय ही था।
दरअसल सेमिनार हॉल की तरफ जाने वाले सीसीटीवी फुटेज में सिर्फ एक ही संदिग्ध नजर आया था और वो संजय रॉय ही था। इसके अलावा रात तीन से लेकर सुबह साढ़े पांच बजे तक सेमिनार हॉल की तरफ जाता कोई संदिग्ध मिला ही नहीं। जो कुछ लोग कैमरे में वहां से गुजरते दिखाई भी दिए, उनमें से ज्यादातर लोग तीन से पांच मिनट में अपने अपने वार्ड या अपने अपने काम में जुटे नजर आए, जिसका सबूत उन उन जगहों पर लगे सीसीटीवी कैमरे ने दिया। यानी एक अकेला संजय रॉय था जो 40 मिनट से ज्यादा सेमिनार हॉल में रहा। सेमिनार हॉल से बरामद ब्लूटूथ नेकबैंड और उसका कनेक्शन संजय रॉय के मोबाइल से होना भी इस केस में एक अहम सबूत बन गया। संजय रॉय ने बयां की पूरी वारदात की कहानी। सूत्रों के मुताबिक संजय रॉय ने 9 अगस्त को ही Kolkata पुलिस के सामने अपना जुर्म कबूल कर लिया था। इसके बाद 14 अगस्त को जब वो सीबीआई हिरासत में गया, तब भी उसने न सिर्फ अपना जुर्म कबूला बल्कि घटना वाली रात और सुबह की पूरी कहानी बयान कर दी थी। लेकिन आरोपी के इकबालिया बयान के बावजूद पहले Kolkata पुलिस और फिर सीबीआई ठोस सबूतों की तलाश में थी और ये तलाश खत्म हुई फॉरेंसिक रिपोर्ट पर। फॉरेंसिक रिपोर्ट ने खोला दरिंदगी का राज। सूत्रों के मुताबिक central forensic science lab Kolkata ने सीबीआई को अपनी रिपोर्ट सौंप दी है। इस रिपोर्ट का इसलिए इंतजार था क्योंकि इससे यह पता चलना था कि केस रेप का है या gangrep का, और फॉरेंसिक रिपोर्ट ने इसका जवाब दे दिया। सीबीआई को मिली फॉरेंसिक रिपोर्ट के मुताबिक पीड़ित और आरोपी यानी संजय रॉय के डीएनए प्रोफाइल मैच कर गए। इतना ही नहीं, फॉरेंसिक जांच में पीड़ित के प्राइवेट अंगों से संजय रॉय के अलावा किसी और का डीएनए प्रोफाइल नहीं मिला। इसका मतलब यह हुआ कि पीड़िता के साथ रेप हुआ था, gangrep नहीं। यानी रेप के मामले में कम से कम अकेला संजय रॉय ही शामिल था और इसी रेप के दौरान संजय रॉय ने ही जूनियर डॉक्टर का कत्ल किया। यानी सीबीआई की रिपोर्ट हाबहू वही है जो Kolkata पुलिस की शुरुआती चार दिनों की तफ्तीश में सामने आई थी। कुछ सवालों के जवाब मिलना बाकी। अब सवाल यह है कि सीबीआई ने अब तक की अपनी इस जांच का खुलासा क्यों नहीं किया? तो सूत्रों के मुताबिक इस केस में कई ऐसे पहलू अब भी बाकी हैं जिनकी जांच जारी है। दरअसल सीबीआई ये पता लगाने की कोशिश कर रही है कि वारदात के बाद मौका ए वारदात से क्या सबूतों को मिटाने की कोशिश की गई थी, क्या जानबूझकर एफआईआर देरी से दर्ज की गई, क्या केस को रफा दफा करने के लिए प्रिंसिपल ने कोई साजिश रची, और क्या ये सब खुद की और अस्पताल की साख बचाने के लिए किया गया? कुछ सवालों के जवाब मिलना बाकी। अब सवाल यह है कि सीबीआई ने अब तक की अपनी इस जांच का खुलासा क्यों नहीं किया? तो सूत्रों के मुताबिक इस केस में कई ऐसे पहलू अब भी बाकी हैं जिनकी जांच जारी है। दरअसल सीबीआई ये पता लगाने की कोशिश कर रही है कि वारदात के बाद मौका ए वारदात से क्या सबूतों को मिटाने की कोशिश की गई थी, क्या जानबूझकर एफआईआर देरी से दर्ज की गई, क्या केस को रफा दफा करने के लिए प्रिंसिपल ने कोई साजिश रची, और क्या यह सब खुद की और अस्पताल की साख बचाने के लिए किया गया। संदीप घोष को गिरफ्तार कर सकती है सीबीआई। यही वजह है कि पिछले पांच दिनों से सीबीआई लगातार आरजी कर अस्पताल के प्रिंसिपल संदीप घोष से पूछताछ कर रही है। वारदात के बाद की तमाम लापरवाहियों की कड़ियों को जोड़ने के लिए ये पूछताछ हो रही है। और सीबीआई सूत्रों की माने तो अगर ये सबूत मिल गए कि 9 अगस्त की सुबह से लेकर रात तक अस्पताल परिसर के अंदर सबूतों के छेड़छाड़ की गई है, तो फिर इसी इल्जाम में प्रिंसिपल घोष को सीबीआई गिरफ्तार भी कर सकती है। सुप्रीम कोर्ट ने पूछे ये सवाल। वारदात वाले दिन यानी 9 अगस्त को अस्पताल प्रशासन की तरफ से हुई देरी और लापरवाही को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने भी आज तमाम सवाल उठाए थे। कोर्ट बार बार ये पूछ रहा था कि घटना वाले दिन कब डीडी एंट्री हुई, कब केस डायरी दर्ज हुई, कब एफआईआर लिखी गई, पोस्टमार्टम कितने बजे हुआ, लाश घर वालों को कब सौंपी गई, अंतिम संस्कार कब हुआ, पंचनामा कितने बजे किया गया। अननेचुरल डेथ को लेकर एससी के सवाल सुनवाई के दौरान चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ ने कहा कि डीडी एंट्री सुबह दस बजकर दस मिनट पर दर्ज की गई, जबकि एफआईआर रात साढ़े ग्यारह बजे लिखी गई। ये बात परेशान करने वाली है। इसके साथ ही जस्टिस पारदीवाला ने पश्चिम बंगाल सरकार के वकील कपिल सिब्बल से पूछा कि जब आप बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए लेकर गए तो ये मामला अननेचुरल डेथ का था या नहीं? अगर ये अननेचुरल डेथ नहीं थी तो फिर पोस्टमार्टम की क्या जरूरत थी? उन्होंने कहा कि आप ये बताइए कि एफआईआर से पहले आपने पुलिस की डायरी में ये कब मेंशन किया कि ये अननेचुरल डेथ थी? केस रजिस्ट्रेशन से पहले पोस्टमार्टम पर हैरानी। जस्टिस पारदीवाला ने कहा कि अननेचुरल डेथ रात साढ़े ग्यारह बजे और एफआईआर रात ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट पर दर्ज की गई, क्या यह तथ्य सही है? इस पर पश्चिम बंगाल सरकार के वकील कपिल सिब्बल ने कहा कि पोस्टमार्टम शाम छह से सात बजे के बीच हुआ और अननेचुरल डेथ दोपहर एक बजकर पैंतालीस मिनट पर दर्ज की गई। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हम दोनों रिपोर्टों को कैसे मिला सकते हैं? अननेचुरल डेथ के रजिस्ट्रेशन से पहले पोस्टमार्टम होता है, ये आश्चर्यजनक है।